आज फिर से आपको सिफसंका सेफ चैनल में स्वागत है चलिए मैं आपके लिए नियू यर्के स्पेसल पे लेकायो मतन का रिजीपी मतन करी घर पे आप कैसे बनाए और पिकनिक पाटी बनाने जा रहे हैं तो कैसे बनाए तो ये देखिए हमने सबसे पहले मतन लिया हूँ जो एक केजी में मिनिमम आपको बीश पीश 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 जैसा पीशेस बनाए हूँ अब उसको हम बनाएंगे कैसे ये देखिए बहुत असाम डिसीपी सबसे पहले हमने एक एलमुनियम कराई लिया हूँ और उसको हम सबसे पहले गरम कर लेंगे और इसमें पांच केजि में मिनिमम हाफ एन लीटर मतलब आधा लीटर के जैसे आपको सेर्सो का तेल एड करना है सेर्सो का तेल से आप घर पे जबी भी मटन बनाए गर पे और अच्छा से कैसे पक जाए तो ये देखिए तेल में हमने सबसे पहले ड्राइग गरब मसाला एड के हूँ दो चार पिस ग्रीने लेची और ये देखिए दो पिस जैसा हमने इसमें दाल चीनी का जो छिलका होता है उसको हमने एड कर लिया हूँ और ये रहा आपको बिग गिलेची मतलब ब्लैक गिलेची वो भी हम दो चार पिस एड कर लेते हैं ड्राइग गरब मसाला क्यों एड करते हैं क्योंकि मटन जब भी वाइल होता है तो उसका अंदर में फ्लैवर अच्छा होने के लिए हमको ड्राइग गरब मसाला एड करना होता है और इसमें ह से अराई के जी आप पांच के जी मटन में एड कर सकते हैं प्याज अब ये प्याज को मिनिमुम 50% हम पहले फ्राय करेंगे उसका बाद हम इसमें मटन एड करेंगे तो प्लीज आप लोग वीडियो को इसकीप नहीं कीजिएगा और स्टेप बाइस्टेप वीडियो को जरूर देखिएगा अन तक तो घर पे अगर आप नया साल पे मटन बना के खाना चाते हैं तो सिफसंकर सेप चैनल के माध्यम से आप लोग जरूर बनेए और कुमेंट करके सिफसंकर सेप को बोलिएगा आपका रिसीपी अच्छा था या खड़ा तो मैं आपको और भी अच्छा आप लोग अगर घर पे बना के खाते हैं तो साय बहुत ही अच्छा लगेगा साय नहीं मैं कुछ भी बनाता हूँ तो रिसीपी को छुपा के नहीं बनाता हूँ यह देखिए नमक डालने का सही समय मतलब अब इसको हमको नमक क्यों डालना पड़ था क्योंकि मतन और उसका साथ गलना चाहिए, मंगने पक जाना चाहिए, आप सोचते होंगे ये मटन कैसे गलेगा, क्योंकि हमने इसमें एक चाइफल ग्रेट करके डाला हूँ, इसलिए हमको प्रेसर कुकर का सहारा नहीं चाहिए, ये देखिए आप फ्राइड हो चुका है, हम इसमें सबसे पहले कास समेरी चिली पोडर मिनिममम 25 ग्राम, इसका साथ धन्या पोडर 25 ग्राम, जीरा पोडर 25 ग्राम, हल्दी पोडर 25 ग्राम से कम, मतलब 10 ग्राम 15 ग्राम का जैसा आप ले सकते हैं, और 5 से 6 ग्राम आप तीखा लाल, मतलब spicy चिली पोडर आप एड़ कर सकते हैं, इसका बाद इ साला भी अच्छा तरीका से फाय हो जाता है हाँ एक चीज अभी भी जरूर धियान रखिएगा क्योंकि हमने जिंजर गार्लिक पेस्ट अभी भी एट नहीं कियों इसलिए नहीं कियों कि जब भी आप अगर कुकर में बनाते हैं तो कोई प्रॉब्लम नहीं हो नहीं पगड़ होता है तो मतलब अच्छा तरीका से इसको पकाना होता है अब यह देखिए हमने इसमें जिंजर गार्लिक पेस्ट मिनीमम 200 ग्राम का जैसा पांच केजी में जिंजर गार्लिक पेस्ट मतलब 200 ग्राम का जैसा हमने एड़ किया हो और इसको हम अच्छा तरीका से पहले पका लेता हूं उसका बात इसमें क्या डालना है आपको सबसे पहले एक टोपिया में गरम पानी कर लेना है यह देखिए हमने गरम पानी बॉयल्ड पानी हम एड कर रहा हूं थोड़ा थोड़ा सा और उस मसाला और त्याज को हम अच्छा तरीका से गलने देते हैं क्योंकि जब मस इस पी मटन खाएगा तो पिलीज सिफसंकर सेफ चाइनल का वीडियो को बारे में जरूर बोलेगा और शैर करना नहीं बोलेगा उमीद करता हूं जो सिफसंकर सेफ ने जो आपको आज मटन का रिसीपी दिया जरूर अच्छा लगा होगा प्लीज अगर अच्छा लगा तो जितने भी हैं सस्क्राब रहें प्लीज सस्क्राइब कर लेजिए आज के लिए ठेंक यू